हेलो दोस्तों, नमस्कार। Exist Academy में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं हार्दिक अभिनंदन है। चलिए आज हम लोग varnmala का यह जो लास्ट पड़ाव है इसकी और इसकी तरफ चर्चा करते हैं। और यह जो लास्ट पड़ाव है क्या है, varnmala में वर्णों का उच्चारण स्थान पता करना या किस वर्ण का क्या उच्चारण स्थान होता है। तो उच्चारण स्थान जो होता है इन्हीं के बारे में चर्चा करते हैं और सभी को एक तरीके से हम समझ लेते हैं कि किसका उच्चारण स्थान क्या होता है। तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं वर्णों का उच्चारण स्थान। तो वर्णों के उच्चारण स्थान में सबसे पहले आपका आता है अकुह विसर्जनीय नाम कंठ। अकुह विसर्जनीय नाम कंठ। अब इसको समझना है कि ऐसे कितने वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण स्थान कंठ से होता है। कितने ऐसे वर्ण होते हैं जिनके उच्चारण स्थान क्या होते हैं, कंठ होते हैं। तो एक बात ध्यान रखिएगा, ये यहां से आप इतनी चीजों को अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, ठीक, ये आपका पहला उच्चारण स्थान। तो ये आपका आ दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये छोटे आ और बड़े आ दोनों, इस का का मतलब क्या हो जाएगा, पूरा का वर्ग, और ये आपका हो जाएगा हा, हा, हा हो गया। कहने का मतलब दोनों आ का उच्चारण स्थान, का वर्ग का उच्चारण स्थान और हा का उच्चारण स्थान, इन सभी को हम कहाँ से बोलते हैं या इन सभी का उच्चारण स्थान क्या होता है, कंठ होता है। याद रखेंगे अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, इसका मतलब दोनों आ, का वर्ग और हा का उच्चारण जो होता है यह कंठ से होता है। बातें समझ में आई। दूसरी बात समझते हैं। दूसरा आपका यह है इचु यसा नाम तालु। इचु, इचु यसा नाम तालु, इचु यसा नाम तालु, ये आपका ऐसे होगा, यसा नाम तालु। आइए समझते हैं। ये जो आपका ई है, ये दोनों ई का उच्चारण स्थान और ये चा से चा वर्ग का उच्चारण स्थान और ये यहां से या का उच्चारण स्थान और ये सा का उच्चारण स्थान, ये सभी कहाँ से बोले जाएंगे, इन सभी का उच्चारण स्थान क्या होता है, तालु होता है। क्या होता है भाई साहब, तालु होता है। क्या इतनी सी बात आप लोगों को समझ में आई या नहीं आई? चलिए अब आगे चलते हैं। देखिए इसको बताने का मतलब यह है कि अकुह विसर्जनीय नाम यदि कंठ आपको याद रहेगा तो कंठ से जितने वर्णों का उच्चारण होगा आप एक को भूलेंगे नहीं। इसी तरीके से इचु यसा नाम तालु, ई का मतलब दोनों ई, चा का मतलब चा वर्ग, या का मतलब या और सा का मतलब सा, और इन सब का उच्चारण स्थान क्या होता है, तालु होता है। दोनों बातें समझ में आई। तीसरा है ऋतु रसानाम ऋतु रसानाम मूर्धा। ऋतु रसा नाम क्या हो जाएगा? मूर्धा। कहने का मतलब है यह जो आपकी री है, छोटी री, बड़ी री, और ये जो टा वर्ग है और आपका रा है और आपका ये सा है, इन सभी का उच्चारण स्थान क्या होगा? इन सभी का उच्चारण स्थान मेरे दोस्त क्या होगा? मूर्धा होगा। क्या इतनी सी बात में कोई दिक्कत है? अब आइए चलते हैं चौथे की ओर। चौथा आपका क्या है? चौथा आपका है, पहला हो गया इचु, पहला हो गया अकुह विसर्जनी नाम कंठा, इचु यशा नाम तालु, ऋतु रसा नाम मूर्धा। अगला हो जाएगा आपका ली तुल सा नाम दंत, ली तुलसा नाम दंत, ली तुलसा नाम दंत। ठीक, ली का मतलब हो जाएगा इस ली का उच्चारण स्थान, ये ता से ता वर्ग का उच्चारण स्थान, ला से ला का उच्चारण स्थान और इस सा से सा का उच्चारण स्थान, इन सभी का उच्चारण स्थान मेरे दोस्त क्या हो जाएगा? दंत हो जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं पांचवा। देखिए पांचवा जो वर्णों का उच्चारण स्थान होता है, ये वर्णों का उच्चारण स्थान आठ तरीके से होता है। जैसे आपको अकु विसर्जनी नाम, इचु यशा नाम, ऋतु रसा नाम, ली तुलसा नाम, उपु उपध्यामानी नाम ओष्ठ, इसका उच्चारण स्थान क्या होता है? ओष्ठ होता है। कैसे? उपु उपध्यामानी नाम ओष्ठ, इसका मतलब है इस दोनों आ का उच्चारण स्थान और पा से पा वर्ग का उच्चारण स्थान और आपका क्या हो जाएगा, एक आपका हो जाएगा, इसे बोलते हैं क्या? उपध न्यू मान्यू। क्या बोलते हैं इसे? उपधमानी बोलते हैं। ठीक, तो ये आपका हो जाएगा दो और पांच, पांच दो सात, सात एक आठ, मतलब दोनों ऊ का उच्चारण स्थान, पा वर्ग का उच्चारण स्थान और ये आपका ये चिन्ह जो बना है इसका उच्चारण स्थान, ये सभी क्या हो जाएगा, इन सभी का ओष्ठ हो जाएगा। अगला चलते हैं छठवें नंबर की ओर। छठा नंबर आपका क्या कहता है? छठा नंबर कहता है वकारस्य, वकारस्य दंतोष्ठ। वकारस्य में क्या हो जाएगा? वकारस्य दंतोष्ठ हो जाएगा। जैसे कह देंगे वा का जो उच्चारण स्थान होता है तो वा का उच्चारण स्थान क्या होता है? दंत और ओष्ठ दोनों से होता है। बातें समझ में आई। इसके बाद सातवां क्या है? सातवां आपका है ए दैतो, ए दैतो कंठ तालु। ए दैतो कंठ तालु का मतलब है कि जो ए होते हैं, ए और एड़ी, इन दोनों का उच्चारण स्थान कंठ और तालु दोनों से होता है, कंठ और तालु दोनों से होता है। ठीक, इसके बाद आप समझिएगा कंठ और तालु दोनों से क्यों होगा मेरे भाई, क्योंकि आ है और ई है। देखिए आई जो बनता है आ प्लस ई से मिलकर के बनता है। आ का उच्चारण स्थान क्या होता है? कंठ, तो इसका उच्चारण स्थान हो गया कंठ। और ई का उच्चारण स्थान क्या होता है? तालु होता है। अर्थात दोनों भाई मिल जाएंगे तो क्या हो जाएगा? कंठ तालु। इसलिए ए दैतों को क्या बोलते हैं? कंठ तालु बोलते हैं। इसके बाद नंबर लास्ट में आठवां आपका क्या हो जाएगा? ओ दैतो। ओ दैतो, ओ दैतो का मतलब क्या हो जाएगा? ओ दैतो कंठोष्ठ। क्या हो जाता है? ओ दैतो कंठोष्ठ। देखिए ओ दैतो का मतलब होता है ये दोनों ओ का उच्चारण, ठीक, ओ का और औ का दोनों का उच्चारण स्थान क्या होता है? कंठोष्ठ होता है। कैसे होता है? तो ये जो ओ बनता है ओ बनता है आपका आ प्लस उ से, आ प्लस उ से। आ का उच्चारण स्थान हमने क्या बताया? कंठ बताया। आ का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? कंठ हो जाएगा। और उ का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा भाई साहब? उ का हो जाएगा ओष्ठ। अब देखिए दोनों भाई साहब को मिला दीजिए तो क्या बन जाएगा? कंठोष्ठ बन जाएगा। क्या कोई दिक्कत है यहां तक? क्या यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? एक बार वर्णों के उच्चारण स्थान को हमने लिख दिया है और लिखने के पश्चात एक बार फिर से इसको रिवीजन करते हैं। हमने कहा कि जो वर्णों का उच्चारण स्थान होता है यह आठ होता है, आठ प्रकार, ठीक। अब देखिए कह रहा अको विसर्जनी नाम कंठ, इसका मतलब आ से दोनों आ, का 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 वर्ग, हा से क्या हो जाएगा? ये आपका हा हो जाएगा। और सभी का उच्चारण स्थान कहाँ से करेंगे? कंठ से करेंगे। इचु यसा नाम तालु का मतलब है दोनों ई और चा वर्ग या और सा सबका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? तालु हो जाएगा। ऋतु रसा नाम की बात करेंगे तो री का उच्चारण स्थान, टा वर्ग का, रा का और सा का सब का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? मूर्धा। कंठ ताल मूर्धा। इसके बाद दंत। दंत का मतलब होता है ली तुलसा नाम, ली उसके बाद ता वर्ग, इसके बाद ला, फिर सा, सभी का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? दंत से होता है। इसके बाद लिखा है उप उप दिमानीय नाम ओष्ठा, इसका मतलब है दोनों उ का उच्चारण स्थान, पा वर्ग का उच्चारण स्थान और ये आपका जो सिंबल दिखाई दे रहा है इसका भी उच्चारण स्थान क्या होगा? ओष्ठ होगा। इसके बाद वकारस्य क्या होते हैं? वकारस्य दंतोष्ठ होते हैं। वकारस्य क्या हो जाएंगे? दंतोष्ठ हो जाएंगे। वा आकार वाले क्या हो जाएंगे? दंतोष्ठ हो जाएंगे। ए दैतो क्या हो जाएगा? कंठ तालु हो जाएगा। ए दैतो कंठ तालु इसलिए होगा, ये दो से दो स्वर से मिलकर के बनते हैं, इसलिए एक का कंठ होगा एक का तालु होगा, दोनों मिलकर के कंठ तालु बना लेते हैं। ओ दैतो की बात करेंगे तो ओ दैतो भी दो स्वर से मिलकर के बना होता है, और एक का उच्चारण स्थान कंठ होता है, दूसरे का ओष्ठ होता है, दोनों मिल जाएगा क्या हो जाएगा? कंठोष्ठ हो जाएगा। क्या इतनी सी बात में किसी को कोई प्रॉब्लम है?
देखिए, बात को आप चाहे समझ पाए हो चाहे ना समझ पाए हो, लेकिन बात को एक बात जरूर ध्यान रखिएगा, ये जो आ, आपके आठ उच्चारण स्थान लिखे हुए मेरे दोस्त, आप इसको जरूर आप कॉपी में कहीं पर भी इसको अच्छे से मेंशन कर लीजिएगा, एक भी उच्चारण स्थान का कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। ओके, Hindi varnmala, ठीक। सबसे पहले समझते हैं स्वर कितने, ग्यारह। व्यंजन की बात करेंगे, ऐसे लिखिएगा, स्वर हो गया। स्पर्श व्यंजन की बात करेंगे कितना, पच्चीस। अंतस्थ व्यंजन की बात करेंगे चार। इसी तरीके से ऊष्म व्यंजन की बात करेंगे, ऊष्म व्यंजन की संख्या कितनी है, चार। इसी तरीके से संयुक्त व्यंजन की बात करेंगे, संयुक्त व्यंजन कितने हैं, चार हैं। इसी तरीके से बात करेंगे उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त या द्विगुण व्यंजन, या द्विगुण व्यंजन, इनकी संख्या कितनी है, दो है, दो है। यहां तक समझ में आई बात। अब चलिए आगे समझते हैं, Hindi varnmala में कितने वर्ण हैं, हिंदी में कुल वर्ण कितने हैं, कुल वर्ण की संख्या कितना है, बावन है, बावन है। आयोग वाह कितने हैं, आयोग वाह कितने हैं, दो हैं, अंक और आह, अनुस्वार और विसर्ग। इतनी सी बात आप लोगों को समझ में आई होगी। Hindi varnmala में व्यंजन है तैंतीस, कुल व्यंजन कितने हैं, उनतालीस। लिखिएगा अल्प प्राण क्या होता है, अल्प प्राण प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा होता है। महाप्राण क्या होता है, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा। अघोष क्या होता है, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण होता है। यहाँ पे वर्ण बना लीजिएगा, सब में वर्ण होता है। और ये सघोष क्या होता है, सघोष का मतलब होता है घोष जिसमें गूंज उत्पन्न होती है, कंपन होता है या झंकार होती है। तीन, चार, पाँच। इतनी सी बात आप लोगों को समझ में आई या नहीं भाई, ये बात आप लोग समझ पाए होंगे। यह जो varnmala का कॉन्सेप्ट है, varnmala हमारे तरीके से, हमारे तरफ से यह टॉपिक आपका क्या है, कंप्लीट है। बातें समझ में आ गई यहाँ तक। हमारी तरफ से आपका हिंदी का पहला टॉपिक varnmala कंप्लीट हुआ। जो बातें मेरे दोस्त आप लोगों को न समझ में आई हो, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं यदि किसी प्रकार का कोई डाउट है तो। ओके, अगर यह बातें आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.